हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का study today with Biplab YouTube channel में स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे जे सी ई आर टी द्वारा जारी जे सी ई आर टी द्वारा जारी मॉडल प्रश्न पत्र जो कि विज्ञान से संबंधित है, जो कि सेट वन है। याद रखिएगा, जो कि सेट वन है, ये सेट वन है और विज्ञान से संबंधित है और कक्षा नौ के लिए है, क्लास नाइन्थ का है, विज्ञान से है। समय आपको मिलेगा एक घंटा तीस मिनट और पूर्णांक चालीस, ये पूर्णांक मिलेगा आपको चालीस और जो कि चालीस क्वेश्चन रहेगा, याद रखिएगा। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके बाद सेट टू आएगा और आपको चैनल के साथ जुड़े रहना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रथम क्वेश्चन को देखिए। प्रथम क्वेश्चन में दिया हुआ है, निम्न में कौन सदिश नहीं है। एक सदिश राशि होता है, एक अदिश राशि होता है। सदिश राशि क्या होता है ना, परिमाण के साथ दिशा भी हो, याद रखिएगा, परिमाण के साथ दिशा भी हो। देखिए ऑप्शन देखिए, विस्थापन, त्वरण, वेग और दूरी। तो विस्थापन एक सदिश राशि होता है, त्वरण एक सदिश राशि होता है, वेग एक सदिश राशि होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, ऑप्शन डी, दूरी एक अदिश राशि है। तो याद रखिएगा डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू को देखिए, वेग परिवर्तन की दर को कहते हैं। वेग परिवर्तन की दर को कहते हैं, ऑप्शन देखिए बल, त्वरण, द्रव्यमान, इनमें से कोई नहीं। वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है, त्वरण याद रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। और इसका एस आई मात्रक क्या होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिए, चाल और वेग का माप मात्रक होता है। चाल और वेग का मात्रक क्या होता है, मीटर पर सेकंड होगा। ऑप्शन देखिए metre per second square, newton या न्यूटन पर न्यूटन मीटर स्क्वायर होगा। देखिए चाल और वेग का मात्रक होता है metre per second, metre per second याद रखिएगा, मीटर पर सेकंड और मीटर पर सेकंड स्क्वायर त्वरण का होता है, याद रखिएगा। मीटर पर सेकंड चाल और वेग का होता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर को देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर में ओडोमीटर मापता है। ओडोमीटर क्या मापता है, चाल को, त्वरण को, वेग को या दूरी को। ओडोमीटर गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी को मापता है। ओडोमीटर गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी को मापता है। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव में दिया हुआ है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर आवर में मान कितना होगा। तो देखिए ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड है, मैंने इसको एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लिकेशन कर दिया तो ये हो जाएगा चार चार अठारह बहत्तर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका सही आंसर हो जाएगा option B seventy two kilometre per hour. Next देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक कार की चाल पंद्रह मीटर की दूरी तय करने में अठारह किलोमीटर प्रति घंटा से छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है, तो कार का त्वरण क्या है? अच्छा, त्वरण एक्सेलरेशन मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है। देखिए ये किलोमीटर में दिया हुआ है, जो जो दूरी तय करने में अठारह किलोमीटर प्रति घंटा और छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाती है, मतलब मतलब जो इनका स्पीड दिया हुआ है वो अठारह किलोमीटर प्रति घंटा में दिया हुआ है। देखिए तो हमें इसको मीटर पर सेकंड में पहले बदलना होगा, तो अस्सी अस्सी को मैंने मीटर पर सेकंड में बदल दिया तो फाइव हो जाएगा, अठारह अठारह हो जाएगा फाइव और छत्तीस कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। ठीक है, तो मुझे निकालना है त्वरण, तो इसका एक फॉर्मूला होता है, इसका एक फॉर्मूला होता है टू ए एस बराबर टू ए एस बराबर v square minus u square. तो यहाँ पर पुट करिएगा तो सही आंसर निकल जाएगा इसका ऑप्शन ए। ठीक है, कैसे ना देखिए two A S equal to v square minus u square, यहाँ पर कितना होगा v निकला दस का स्क्वायर मतलब सौ हो जाएगा, और u u कितना फाइव का स्क्वायर मतलब पच्चीस हो जाएगा, और दो गुना s का वैल्यू दिया हुआ पंद्रह मतलब थर्टी, और मुझे ए निकालना है। ठीक है, तो थर्टी देखिए और यहाँ पर कितना निकलेगा पचहत्तर। देखिए मैंने काट दिया पंद्रह दूनी और यहाँ पर पाँच, तो फाइव बाई टू निकल जाएगा, मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया हुआ है बल का एस आई मात्रक है। बल का एस आई मात्रक क्या होता है? Metre per second, kilogram metre per second, newton या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा न्यूटन। बल का एस आई मात्रक होता है न्यूटन, या फिर या फिर क्या होता है बल का एस आई मात्रक न्यूटन होता है, या फिर होता है K G metre per second square, K G metre per second square ये होता है। लेकिन ऑप्शन बी में तो ये स्क्वायर नहीं दिया हुआ है, इसलिए इसका सही आंसर न्यूटन। नेक्स्ट को देखिए क्वेश्चन नंबर एट, एक न्यूटन किसके बराबर होता है? One K G metre per second square. हाँ, इसका सही आंसर हो जाएगा one K G metre per second square हो जाएगा। याद रखिएगा एक न्यूटन किसके बराबर होता है? One K G metre per second square होता है। याद रखिएगा ये सेंटीमीटर में दिया हुआ है, ये नहीं होगा, ये ग्राम में दिया हुआ है, ये स्क्वायर नहीं दिया हुआ है। यहाँ देखिए तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नाइन को देखिए, question number nine, next question nine में क्या लिखा हुआ है? तीन पिंड ए बी सी द्रव्यमान क्रमश five K G, two K G, ten K G है, इनमें किसका जड़त्व सबसे कम है? जड़त्व पूछा है, इनमें किसका जड़त्व सबसे कम है? तो पहले जान लीजिए, किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है। किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है, तो कम किसमें है? दो केजी, मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा we, option number we को देखिए, वी का। नेक्स्ट देखिए question number ten, question number दस में क्या लिखा हुआ है, वन केजी द्रव्यमान पर वन न्यूटन का बल लगाने पर उत्पन्न त्वरण का मान होगा। One K G newton sorry one K G द्रव्यमान पर वन न्यूटन का बल लगाने पर उत्पन्न त्वरण का मान होगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? वन मीटर पर सेकंड होगा, ten metre per second square होगा, वन किलोमीटर पर सेकंड होगा या one metre per second square होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। देखिए एक केजी द्रव्यमान की वस्तु में वन न्यूटन का बल बराबर कितना होता है? One metre per second square होता है। One metre per second square, या इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। तो डी हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट देखिए, न्यूटन के गति के पहले नियम से मिलता है, न्यूटन के गति के पहले नियम से मिलता है बल मापने का सूत्र, ऑप्शन बी जड़त्व की परिभाषा, ऑप्शन सी चाल मापने का सूत्र, ऑप्शन डी त्वरण की परिभाषा। इसका सही आंसर हो जाएगा जड़त्व की परिभाषा, याद रखिएगा। न्यूटन के गति के पहले नियम से क्या मिलता है? जड़त्व की परिभाषा, और न्यूटन के गति के दूसरे नियम से बल मापने का सूत्र। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह को देखिए। ट्वेल्व में न्यूटन गति के कौन से नियम से बल मापने का सूत्र मिलता है? पहले नियम से तो जड़त्व का मिलता है, दूसरे नियम से, तीसरे नियम से, या इनमें से कोई नहीं। दूसरे नियम से, दूसरे नियम से न्यूटन गति के दूसरे नियम से बल मापने का सूत्र मिलता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह में लिखा हुआ है जी का मान होता है, जी जी मतलब क्या होता है? गुरुत्व के कारण जो उत्पन्न त्वरण होता है, याद रखिएगा गुरुत्व के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है उसे गुरुत्व जनित त्वरण कहते हैं, जो स्मॉल जी से इसको व्यक्त किया जाता है। तो जी का वैल्यू कितना होता है? नाइन पॉइंट एट नौ दशमलव आठ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, ये याद रखिएगा, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसको याद रखिएगा, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर को याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, option B nine point eight metre per second square. Number fourteen को देखिए, साठ केजी द्रव्यमान के किसी मनुष्य का चंद्रमा पर भार होगा। चंद्रमा पर कितना होता है? वन सिक्स्थ होता है, याद रखिएगा। साठ केजी दिया हुआ है, साठ केजी मतलब कितना होगा? साठ और जी का वैल्यू दिया हुआ है टेन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कितना, सौ। इसका सही आंसर हो जाएगा hundred newton, option C. Next को देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, शरबत बनाते समय पानी में चीनी मिलाने पर चीनी पानी से मिल जाता है, यह पदार्थ के कणों के किस गुण को दर्शाता है? देखते हैं ऑप्शन को। पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, ये सही होगा। पदार्थ गतिशील होते हैं, ये भी सही होगा। पदार्थ चिकन एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये भी सही होगा। उपरोक्त सभी, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट को देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखिए, निम्नलिखित में कौन पदार्थ का उदाहरण है? पदार्थ जिसका भार होता है और जो किसी स्थान को घेरता है पदार्थ कहा जाता है। जिसका भार होता है और जो किसी स्थान को भी घेर लेता है पदार्थ कहते हैं। विचार ये नहीं होगा, शीत ये नहीं होगा, शीतल पेय ये सही होगा क्योंकि द्रव्य ठोस और गैस में होता है पदार्थ, तो शीतल पेय ये सही हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट को देखिए question number seventeen, question number seventeen में क्या लिखा हुआ है? दो विभिन्न पदार्थों के कोणों का स्वतः मिलना कहलाता है विसरण कहलाता है, याद रखिएगा। विसरण का परिभाषा क्या होता है? दो विभिन्न पदार्थों के कोणों का स्वतः परस्पर मिलना ही विसरण कहलाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट को देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह को देखिए। क्वेश्चन नंबर अठारह में लिखा हुआ है किसी तत्व की द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहते हैं? देखिए घनत्व जो होता है उसका जो पर, परिभाषा होता है वो क्या होता है? किसी तत्व की द्रव्यमान की प्रति इकाई आयतन को घनत्व कहते हैं। मतलब घनत्व बराबर क्या हो जाएगा? द्रव्यमान बटे में बटे में आयतन, ये घनत्व होता है, याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए घनत्व, इसका सही आंसर हो जाएगा घनत्व। नाइनटीन को देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, दो ग्राम हाइड्रोजन दो ग्राम हाइड्रोजन सोलह ग्राम ऑक्सीजन के साथ मिलकर अठारह ग्राम जल का निर्माण करता है, यह किस नियम को प्रदर्शित करता है? ऑप्शन को ध्यान से देखिए। ऑप्शन ए द्रव्यमान संरक्षण का नियम, स्थिर अनुपात का नियम, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत या एवोगाद्रो का नियम। इसका सही आंसर हो जाएगा स्थिर अनुपात का नियम। स्थिर अनुपात का नियम क्या कहता है? किसी भी यौगिक में तत्व सदैव एक निश्चित द्रव्यमानों के अनुपात में ही उपस्थित रहते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जल में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन की द्रव्यमान का अनुपात सदैव वन रेशियो eight मतलब वन is to eight, एक अनुपात आठ में होता है। यह किस नियम को दर्शाता है? द्रव्यमान संरक्षण का नियम। ऑप्शन देखिए, द्रव्यमान संरक्षण का नियम, स्थिर अनुपात का नियम, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, निश्चित अनुपात का नियम। इसका सही आंसर हो जाएगा स्थिर अनुपात का नियम। स्थिर अनुपात का नियम क्या कहता है? किसी भी यौगिक में तत्व सदैव एक निश्चित द्रव्यमानों के अनुपात में ही उपस्थित रहते हैं। नेक्स्ट देखिए इक्कीस। नेक्स्ट, परमाणु त्रिज्या को किस मात्रक में नापते हैं? परमाणु त्रिज्या, परमाणु त्रिज्या को किस मात्रक में नापते हैं? नैनोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, पिकोमीटर। इसका सही आंसर हो जाएगा नैनोमीटर से मापते हैं परमाणु त्रिज्या को। क्वेश्चन नंबर बाईस को देखिए। क्वेश्चन नंबर बाईस में लिखा हुआ है किसी पदार्थ का सूक्ष्मतम कण, क्वेश्चन नंबर बाईस होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, परमाणु द्रव्यमान को किस इकाई में नापते हैं? परमाणु द्रव्यमान को किस इकाई में नापते हैं? यूनिफाइड से, याद रखना यू से, यूनिफाइड। परमाणु द्रव्यमान को मापा जाता है यू से, यूनिफाइड, याद रखिएगा। तेईस को देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन तेईस, किसी पदार्थ का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रूप में रह सकता है क्या कहलाता है? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है किसी पदार्थ का सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र रूप में रह सकता है क्या कहलाता है? उसको अणु कहा जाता है, याद रखिएगा अणु। नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट चौबीस को देखिए, जल की परमाणुकता कितनी है? जल मतलब एच टू ओ, एच का कितना होगा दो और ओ का कितना होगा एक, तो कितना हो जाएगा तीन। तो जल की परमाणुकता कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा, याद रखिएगा तीन, जल की परमाणुकता तीन। नेक्स्ट देखिए पच्चीस, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, निम्नलिखित में किसकी यौगिकता परमाणुकता पांच है? पांच, परमाणुकता कितना पांच किसी यौगिक का। देखिए अमोनिया, अमोनिया क्या होता है? एन एच फोर होता है, एन एच फोर, तो एच का फोर प्लस एन का वन तो फाइव हो जाएगा, तो अमोनिया का पांच हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड का कितना होगा? सी ओ टू मतलब एक प्लस दो तीन हो जाएगा, ये नहीं होगा। जल का कितना होगा? एच टू ओ मतलब तीन हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमोनिया। नेक्स्ट देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र लिखिए। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, देखिए ऑप्शन ए को देखिए सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड होगा, सी ए ओ ये नहीं होगा। C A O H two मतलब C A O H whole twice मतलब सी ए ओ एच का होल ट्वाइस मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये सही हो जाएगा option B calcium hydroxide. C A C O three calcium carbonate होगा, ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा B C A whole C A O H whole twice, ठीक है, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। नेक्स्ट देखिए सत्ताईस, नेक्स्ट सत्ताईस को देखिए, नाइट्रिक अम्ल का आणविक द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। नाइट्रिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल क्या होता है? H N O three, H N O three, H का कितना होगा वन, एन का कितना होगा प्लस चौदह और ओ थ्री मतलब सोलह इंटू थ्री, सोलह गुना तीन मतलब अड़तालीस, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्सटी थ्री। नाइट्रिक अम्ल क्या होता है? H N O three, H N O three sixty three होता है उसका आणविक द्रव्यमान। नेक्स्ट देखिए, कोशिका की खोज किसने की? कोशिका की खोज किसने की? रॉबर्ट हुक सोलह सौ पैंसठ में कोशिका की खोज किए थे। सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज किए थे और ल्यूवेन हुक ने पता लगाया था सोलह सौ चौहत्तर में जीवित कोशिका को पता लगाया था। कौन? ल्यूवेन हुक ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने क्या कोशिका की खोज की थी सोलह सौ पैंसठ, ये भी याद रखिएगा सोलह सौ पैंसठ में डेट को। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन को देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में कौन जीव एक कोशिकीय है? एक कोशिकीय जीव कौन है? एक कोशिकीय जीव क्या होता है? जिनका शरीर एक कोशिका से बना होता है और उनका जो क्रियाएं होता है, जैसे कि जैविक क्रियाएं जो होता है, श्वसन, प्रजनन, मेटाबॉलिज्म, ये सब कोशिका के अंदर होता है। तो एक कोशिकीय जीव क्या क्या है? जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, यूग्लिना हो गया, एंड अमीबा हो गया, जीवाणु हो गया। तो इसका सही ऑप्शन को देखिए, पैरामीशियम ये एक कोशिकीय जीव है। पैरामीशियम कवक नहीं होगा, आम नहीं होगा, अंडाणु नहीं होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा पैरामीशियम, ठीक है। जैसे अमीबा हो गया एक कोशिकीय जीव, ठीक है, यूग्लिना हो गया। नेक्स्ट देखिए थर्टी को, क्वेश्चन नंबर थर्टी, पादप कोशिका की सबसे बाहरी परत क्या है? प्लाज्मा झिल्ली, कोशिका भित्ति, केंद्रक, कोशिका द्रव्य। यहाँ पर पादप कोशिका पूछा है, प्लांट सेल पूछा है, तो प्लांट सेल क्या हो जाएगा? सेल वॉल मतलब कोशिका भित्ति, सेल वॉल मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा कोशिका भित्ति, सेल वॉल। देखिए इस सेल वॉल क्या होता है? पादप कोशिकाएं चारों ओर से एक मोटे और कड़े आवरण द्वारा घिरी रहती है, इसी को कहा जाता है कोशिका भित्ति। और कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, याद रखिएगा सेलुलोज की। नेक्स्ट देखिए, next thirty one, question number thirty one को देखिए, कोशिका भित्ति बनी होती है। कोशिका भित्ति प्रोटीन की, कार्बोहाइड्रेट, सेलुलोज या लिपिड? सेलुलोज की कोशिका भित्ति बनी होती है सेलुलोज की। नेक्स्ट देखिए थर्टी टू को देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, कोशिका झिल्ली का कोशिका के बाहर से अपने भोजन तथा अन्य पदार्थ के ग्रहण करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? कोशिका झिल्ली का कोशिका के बाहर से अपने भोजन तथा अन्य पदार्थ के ग्रहण करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? वर्णात्मक पारगम्य कहते हैं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, वर्णात्मक पारगम्य कहते हैं। इंडोसाइटोसिस नहीं होगा, अवशोषण नहीं होगा और अल्पपरासन नहीं होगा, वर्णात्मक पारगम्य कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को देखिए, लिखा हुआ है कोशिका में आनुवंशिक गुणों की सूचना कहाँ होती है? कोशिका में जो आनुवंशिक गुणों की सूचना कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया में, कोशिका द्रव्य में, राइबोसोम में या गुणसूत्र में? इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डी, गुणसूत्र में। गुणसूत्र मतलब क्रोमोसोम होता है। गुणसूत्र कितने होते हैं? छियालीस होता है, जो कि तेईस जोड़े में होता है, पेयर में होता है, याद रखना। तेईस जोड़े में होता है, छियालीस होता है क्रोमोसोम, याद रखिएगा। तो नेक्स्ट देखिए चौंतीस, क्वेश्चन नंबर चौंतीस को देखिए, लाइसोसोम कौन बनाता है? लाइसोसोम, लाइसोसोम को क्या कहा जाता है? Suicidal bag of the cell, आत्मघाती थैली कहा जाता है। लाइसोसोम को आत्मघाती थैली कहा जाता है, याद रखिएगा, पूछता है एग्जाम में क्वेश्चन। तो ऑप्शन देखिए माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका द्रव्य, राइबोसोम, एक गल्जी उपक्रम। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौंतीस का साइटोप्लाज्म, मतलब कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य इसका सही आंसर हो जाएगा, जिसे साइटोप्लाज्म कहा जाता है। लाइसोसोम को suicidal bag of the cell कहा जाता है और माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पैंतीस को देखिए, किसी विशेष कार्य को करने के लिए कोशिका एक विशेष समूह बनाती है, इस समूह को क्या कहते हैं? लाखों लाखों कोशिका एक विशेष समूह बनाती है, उसको क्या कहा जाता है? अंग, अंगतंत्र, ऊतक या वेष्टि। उसे ऊतक कहा जाता है। ऊतक मतलब टिश्यू होता है, histology, study of tissue, histology होता है ऊतक। नेक्स्ट देखिए छत्तीस, क्वेश्चन नंबर छत्तीस में देखिए, तना के शीर्षस्थ भाग में कौन ऊतक पाया जाता है? शीर्षस्थ भाग में कौन ऊतक पाया जाता है? तना के विभज्योतक, कलम कायमा, स्क्लेरनकाइमा, विभज्योतक। स्क्लेरनकाइमा तो नारियल का रेशा होता है, याद रखिएगा, विभज्योतक हो जाएगा इसका सही आंसर ऑप्शन ए विभज्योतक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट सैंतीस को देखिए, पौधे में पत्तियों द्वारा बने हुए भोजन एवं का संवहन पौधे के सभी भागों में कौन ऊतक करता है?
क्या भोजन का संवहन पौधे में कौन करता है? जाइलम तो जल का ट्रांसपोर्ट करता है। पौधों में जो जल को एक जगह से दूसरी जगह कौन ले जाता है? जाइलम। तो फ्लोएम क्या करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा भोजन को संवहन करता है पौधे में, फ्लोएम करता है। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन बी। और जाइलम क्या करता है? जल को, जल को संवहन करता है पौधों में। और बीजोतक क्या होता है? जो तना के शीर्षस्थ भाग में पाया जाता है, तना के शीर्षस्थ भाग में पाया जाता है। और स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है? जो नारियल का रेशा होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए अड़तीस, क्वेश्चन नंबर अड़तीस को देखिए। अस्थि एवं मांसपेशियों को जोड़ने वाली रचना है लिगामेंट, टेंडन, तंत्रिका, मांसपेशी। देखिए टेंडन, अस्थि एवं मांसपेशियों को जोड़ता है टेंडन। और लिगामेंट क्या करता है? लिगामेंट बोन टू बोन को जोड़ता है, मतलब जो हड्डी से हड्डी को जोड़ता है वो लिगामेंट है। नेक्स्ट देखिए उनतालीस, क्वेश्चन नंबर उनतालीस को देखिए। नारियल के रेशे में कौन ऊतक पाया जाता है? नारियल के रेशे में अभी हमने डिस्कस किए स्क्लेरेन्काइमा, इसका सही आंसर हो जाएगा स्क्लेरेन्काइमा। ऑप्शन देखिए विभज्योतक ये नहीं होगा, कलन काइमा ये भी नहीं होगा, स्क्लेरेन्काइमा हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए चालीस, क्वेश्चन नंबर चालीस को देखिए। क्वेश्चन नंबर चालीस, अस्थि एक ऊतक है, संयोजी, तंत्रिका, एपिथेलियम या पेशिया। संयोजी हो जाएगा। अस्थि एक ऊतक है, क्या? संयोजी, कनेक्टिव टिश्यू है। तो ये थे चालीस क्वेश्चन जो कि आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्प करेगा। किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए आपको पता लग गया, तो आप वीडियो को और एक बार देख लीजिएगा। तो इसके बाद नेक्स्ट सेट आएगा, उसको भी आप देखिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, आपको बहुत ही हेल्प मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।